Hello friends, welcome back to my channel MomServier, मैं हूनी दी, आज आपके सामने एक वीडियो के साथ आई हूँ इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि प्रिमिचुर बेबी को नहलाते कैसे हैं क्योंकि जो प्रिमिचुर बेबी होते हैं उनको नहलाना सबसे बड़ा टास्क होता है और अगर आप अकेले हैं आपके साथ कोई बड़ा नहीं है तब तो बहुत मुश्किल होता है प्रिमिचुर बेबी को नहलाना क्योंकि बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है जिसे बचों को नुकसान ना हो तो वीडियो पसंद आए तो उसे like and share जरूर करना, वीडियो को subscribe जरूर करना और bell icon को दबाना मत भूलना ताकि आपसे कोई भी मेरी वीडियो miss ना हो पाएं तो मैं अपने यहां पर अपना topic स्टार्ट करती हूँ, premature baby को नहलाना इसलिए मुश्किल होता है क्योंकि उनकी जो skin होती है बहुत साधा sensitive होती है, उनको ठंड लगने का भी बहुत डर रहता है इसलिए यह आपकी जुएस है कि आप अपने बच्चों को sponge bath देते हो कि उसे बाट टब देते हो sponge bath बेबी को देना जो premature baby हो तो उनको इसलिए अच्छा रहता है क्योंकि जो premature baby होते हैं उनकी नाभी में cord लगी होती है तो कभी कभी क्या होता है जो cord होती है उसमें कोई infection हो जाते हैं या वहाँ पर bleeding हो रही होती है तो इसलिए उनको बाट टब देने के लिए डॉक्टर मना करते हैं जब तक उनके जो नाभी में जो infection हो जाता है जब तक वो ठीक नहीं हो जाता है तब तक हम उन्हें sponge बात ही देते हैं उसके बाद आप उन्हें बाट टब दे सकते हैं sponge बात में भी आप ध्यान रखना कि जो जो भी आप close जो बच्चे के लिए यूज कर रहे हैं तो जो अगर आप कोई भी close यूज कर रहे हैं तो फेस के लिए अलग होना चाहिए उनकी पूरी बॉड़ी के लिए अलग होना चाहिए आप पूरी एक ही कपड़े से पूरी बच्चे की बॉड़ी को साफ नहीं कर सकते हैं क्योंकि इससे बच्चे को हार्म हो सकता है प्रिमिचर बेबी को डेली बात कराना ज़रूरी नहीं होता है क्योंकि जो प्रिमिचर बेबी के जो जो इसकी रहती है बोगत जादा सेंसिटीव होती है उन्हें ठंड लगने का भी बहुत डर रहता है और कि इसकी में बहुत जल्दी ड्राय होती है इसलिए आप उन्हें एक हफ्ते में दो से चार बार बात करा सकते हैं बेबी के जब आप बेबी को नहलाने जा रहे हैं जो भी क्यूप्मेंट्स आपको जरूरी हैं उस टाइम आप बेबी के टप के आसपास पहले ही रख लिजे आप बेबी क्लोस रख लिजो भी उसे कपड़े बाद में पहनाने हैं आप थर्मामीटर भी यूज़ कर सकते हैं ताकि आप पानी का टेंपरिचर मेजर में कर सके बेबी के नहलाने के पानी को जो टेंपरिचर होता है वो 97 27.5 से 99.3 फेरनाइट होना चाहिए क्योंकि अगर इससे कम होगा तो बेबी को ठंड लगने का डर रहेगा और बेबी के लिए जो भी आप क्लोस यूस कर रहे हैं उसका फेस साफ करने के लिए उसकी पूरी बॉड़ी साफ करने के लिए वो सारे आपके पास होने चाहिए क्ली इस तक हम ऑड करने के लिए टोल होनी चाहिए है hon नीचेय जो कि आप बेबी को नहलाने के बाद उसके सर में किया जाएं, तो जिससे बेबी को भी प्रॉब्लम नहीं होती और आपको भी प्रॉब्लम नहीं होगी बेबी को नहलाने में तो मैं यहाँ पे बताऊंगे कि कौन से step आपको follow करें जिसे बेबी को problem ना हो अगर आप बेबी को इस पंज बात दे रहे हो या उसे बाट टब भी दे रहे हो तो बेबी का जो फेस होता है वो डारेक्ट पानी से आप ना साफ करके एक उसके लिए क्लोस रख लें क्लोस होना चाहिए उसको आप वाम वाटर में वेट कर लें फिर बेबी के जो आप क्लोस यूज कर रहे हैं उसका जो एक कॉर्णर से आप बेबी की आईस साफ करेंगे आईस को कैसे साफ करना है इनर से आउटर कॉर्णर बेबी के आईस को साफ करना है फिर जो आप जो कपड जितना कपड़े का कितना portion भचा है उससे आप बेभी का पुरा फेस साफ कर सकते हैं लेकिन आप डायेक पाने से मज साफ करें क्योंकि जो कभी-कभी क्या होता है आप पने बेभी की फेसे पानी डाला लेकिन प्रेमिचर बेभी के ब्रीधिंग पावर जो होती हो इतनी जाद pack में जो folds बने होते हैं और जो उनका neck होता है उसमें आप पानी से उसको साफ कर सकते हैं वहाँ पर आप soap का यूज कर सकते हैं आप face जब आप baby का face wash कर रहे हैं उसमें आप कोई भी soap मत यूज करेए लेकिन आप जब आप baby का neck और ear साफ कर रहे हैं वहाँ पर आप soap का यूज़ कर सकते हैं लेकिन आप ध्यान रखें आप baby के लिए वही soap यूज़ करें जो केवल baby के लिए यही बने हो क्योंकि उसमें क्या होता है उसमें chemical कम होता है उसके बाद आप baby की पूरी body को साफ करें और आप पूरी body में baby के लिए soap यूज़ कर सकते हैं फिर पूरी body आपने साफ कर दिया सिर्फ last में फिर baby का आप hair साफ करेंगे सबसे पहले baby का आप hair नहीं साफ करेंगे क्या होता है कि अगर आप आपने पहले baby के hair साफ कर दिये तो उनको बहुत जल्दी इससे ठंड लग सकती इसलिए लास्ट में ही बेबी की हेर साफ करिए फिर आपने बेबी को नहलाने के बाद उसे जल्दी से ड्राइ कर दीजे उसके बाद जो भी आपने उसके लिए कपड़े रख रखे हैं लीन होने शहीं बिल्कुल वह आप पहना दीजे और अगर बेबी को फेडिंग के ज़रूत है तो आप उसे फीड करा जीजे फ्रेंड्स मैं वीडियो यहीं पर खतम करती हूं तब तक के लिए बाबाई